Jai Hind aspirants, I Ruby Thakur welcome you to SSBCrackExams and I am here to talk on a new topic. और आज का जो हमारा टॉपिक है वो आज के दिन के ऊपर ही है। आज है तारीख 5 जून and today we celebrate a World Environment Day. तो चलिए जानेंगे आज के पूरे वीडियो लेक्चर में कि क्या थी इसके इतिहास और आज के टाइम पे हम कौन से ऑब्जेक्टिव्स के थीम पर हम बात करेंगे, correct. So World Environment Day जो अगर आप इसकी हिस्ट्री के ऊपर जाएंगे तो हमें जाना पड़ेगा ईयर 1972 के अंदर। सो 1972 के अंदर एक यूनाइटेड नेशन का कॉन्फ्रेंस होता है that is on the human environment and ये होता है Sweden में, पर्टिकुलरली Stockholm में। एंड उस दिन जो तारीख थी that was 5 जून स्टार्ट किया गया था एंड एंड हुई थी 16 जून को। एंड उसी पर्टिकुलर दिन को सारी एनवायरनमेंट जितने भी चैलेंजेस उस टाइम पे फेस करता है, बिकॉज अगर आज की बात करें तो यस एनवायरनमेंट के अंदर हमें चैलेंजेस ही चैलेंजेस, क्लाइमेट चेंज, ये सब आप सब जानते हैं कि दिस इज अ वेरी एक प्रायोरिटी बेस सबसे पहले अगर किसी के बारे में आज सोचा जाता है that is our climate only, correct. तो इसी के बेसिस के ऊपर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने डिसाइड किया कि 5 जून को हम मार्क करेंगे as the World Environment Day. And यहीं से एक आप कह सकते हो ग्लोबल एनवायरमेंट अवेयरनेस के एक ग्लोबल मूवमेंट जो पर्टिकुलरली इस दिन को एनवायरमेंट के लिए ही मनाती है उसकी शुरुआत हुई थी। पहला World Environment Day जो सेलिब्रेट किया गया था that was in the year 1973। 1972 में कॉन्फ्रेंस होती है, 1973 में इसे सेलिब्रेट किया जाता है। और उस टाइम की पहले Environment Day के जो थीम थी that was only one earth. So this was the theme at that particular time. इस टाइम पे अगर 1973 के कंपैरिजन में अगर हम 2024 की बात करें तो इस आज ये एक ग्लोबल मूवमेंट बन चुकी है जिसके अंदर हम एनवायरमेंट के लिए वेरियस स्टेप्स लेते हैं। एक एनुअल आप गैदरिंग रख लीजिए, चाहे एक बहाना रख लीजिए कि जिस दिन पर 5 जून के दिन एक एनुअल गैदरिंग का डन सेलिब्रेशन का पर्टिकुलरली अपने एनवायरमेंट के, तो सब चीजें इस तारीख पर की जाती हैं। अब बात करते हैं थीम की, तो थीम क्या है इस पे हम बाद में बात करेंगे, लेकिन उस थीम को लेने का रीजन क्या है उस पर बात करते हैं। सो, सबसे पहली बात हम सब जानते हैं कि जितने भी इकोसिस्टम्स है ऑल ओवर द हमारे वर्ल्ड में वो सारे के सारे थ्रेटेंड है। ऐसा कोई भी इकोसिस्टम नहीं है इस पर्टिकुलर टाइम पे ऑल ओवर द वर्ल्ड हम बात करें जो एकदम हेल्दी हो, जिसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो, कोई इशू नहीं हो। So everywhere we are facing the issues, correct. चाहे वो फॉरेस्ट हो, ड्राई लैंड्स हो, फार्म लैंड्स हो, लेक्स हो, नेचुरल स्पेसेस हो, हर जगह खतरा है एंड उसका डायरेक्टली खतरा जाता है ह्यूमन बींग्स के ऊपर, ह्यूमैनिटी के ऊपर, डन। बिकॉज कहीं ना कहीं जो हमारा एग्जिस्टेंस है वो डिपेंड करता है इन्हीं सब चीजों पे, और ये ही जो इनका इशू है वो पहुंच चुका है टिपिंग पॉइंट के ऊपर। टिपिंग पॉइंट से आप ये समझ सकते हैं कि इतना ज्यादा खराब हो चुका है उसको इरिवर्सिबल नहीं किया जा सकता, मतलब वापस से नॉर्मल नहीं किया जा सकता, करेक्ट। कुछ आंकड़ों की बात करें so United Nation Convention to Combat Desertification के अराउंड 40%, अराउंड 40% जो है प्लेनेट का लैंड जो है वो डिग्रेड हो चुका है। मींस जो उसका पर्टिकुलरली अगर बात करें एक लैंड रहता है उसकी एक अपनी क्वालिटीज होती हैं, then due to different activities उसकी जो क्वालिटी वो डिग्रेड हो जाती है, खराब हो जाती है। तो उनका कहना है कि 40% लैंड ऐसा जिसका क्वालिटी डिग्रेड हो चुका है।
डायरेक्टली, जिससे 40% लैंड से directly half of the population हमारी अफेक्ट हो रही है। Number and duration of droughts भी इंक्रीज हो चुके हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे था कि ड्राई लैंड जहाँ पे ड्रॉट था वो ऑलरेडी एक खराब सिचुएशन थी, अब वो भी इंक्रीज हो चुका है, मींस बदतर से, बेकार से बदतर हो चुकी हैं चीजें। सो 29% से इंक्रीज हो चुका है drought, that is from the year 2000, correct. Land restoration इस दिस इज द रीजन कि लैंड रिस्टोरेशन को इस बार पिलर रखा गया for the UN decade on the ecosystem restoration. And यहीं से इस बार की थीम भी ली गई है, तो इस बार जो हमारी थीम है for the World Environment Day, that is towards the land restoration. As simple as that, correct? So that's why World Environment Day 2024 focuses on the land restoration, correct? Halting desertification and building drought resilience under the slogan, और स्लोगन है our land, our future, and एक स्लोगन हर बार दिया जाता है, that is the hashtag generation restoration. So this is the slogan जो 2024 में लिया गया है, करेक्ट? सो, यहाँ पे भी एक बात की गई है कि हम वापस नहीं जा सकते, हम पूरा का पूरा ऐसा नहीं हो सकता कि जो आ, पहले जैसे हमारे पास एनवायरनमेंट की कंडीशन थी आज भी वैसे कर देंगे, no that is not possible. उस तरह से हम फॉरेस्ट ग्रो नहीं कर सकते, वाटर सोर्सेज को हम नॉर्मलाइज नहीं कर सकते, सॉइल्स को हम बैक नहीं ला सकते हैं, उस पूरे लैंड को हम रिस्टोर नहीं कर सकते हैं। इसीलिए लैंड रिस्टोरेशन को एंड यहीं पे हम मार्क करते हैं thirtieth anniversary of the United Nation Convention to Combat Desertification. साथ ही में sixteenth session of the Conference of the Parties जो कि रहता है यूएनसीसीडी के द्वारा। एंड ध्यान रखिएगा जब भी World Environment Day आता है तो उसी पर्टिकुलर टाइप पे हमारे पास आता है कुछ ना कुछ एक होस्ट कंट्री। हर साल एक होस्ट कंट्री रहती है एंड इस बार की जो होस्ट कंट्री है that is the Saudi Arabia, correct. तो उसी के अंदर इस बार जो आ, ये सारी मीटिंग ऑर्गेनाइज की जाएगी यूनाइटेड नेशन यूएनसीसीडी की, that will be in the Saudi की कैपिटल रियाद के अंदर। एंड जो टाइमिंग है that is the 2 to 13 December 2024। And वैसे भी इस बार की World Environment Day की जो होस्टिंग कंट्री है that is our Saudi Arabia, that is very important. अब जब World Environment Day आ रहा था उससे पहले यूएनईपी ने कुछ चीजें शेयर की हैं एंड उसी के अंदर बात की गया है कि यूएनईपी ने कुछ एजेंडाज बताए कि जैसे हमें रिस्टोर करने हैं लैंडस्केप्स को तो हमें क्या क्या करना है। तो पहला है make agriculture sustainable, organic farming, regional, seasonal, plant rich diets, more soil friendly food, because आप जानते हैं कुछ ऐसी क्रॉप्स होती है जिससे हमें जो सॉइल को हेल्प करती है, करेक्ट। लेंटिल्स हो गया, बीन्स हो गया, चिक पीस हो गया, तो इन सब पे फोकस किया जाए, मींस एग्रीकल्चर को सस्टेनेबल बनाया जाए। Second is the save the soil, ठीक है, कंपोस्ट जो भी हमारे पास लेफ्ट ओवर फ्रूट के छिलके रहते हैं, अगर आप देखोगे वेजिटेबल्स हैं गार्डन्स में, उन सबको आप यूज कीजिए। नेक्स्ट इज पॉलिनेटर्स, ठीक है, तो पॉलिनेटर फ्रेंडली, बिकॉज देखिए जो भी हमारे सीड्स का डिस्पोजल होता है पॉलिनेटर्स हमारे एनवायरनमेंट में बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहते हैं। सो उनका कहना है कि नेटिव वाइल्ड फ्लावर या जो पेस्टिसाइड का यूज आप कम कीजिए, जो भी नेटिव हमारे प्लांट्स हैं उनको आप उगाइए, फ्रेश वाटर इकोसिस्टम्स को आप रिस्टोर कीजिए, चाहे वो वेटलैंड्स हैं, रिवर्स हैं, कुछ भी है, उन सबको रिस्टोर किया जाए। कोस्टल एंड मराइन एरियाज को रिन्यू कराया जाए। अब हमने कुछ दिन पहले पढ़ा भी था कि मैंग्रोव्स को क्रिटिकल इंडेंजर डिक्लेयर कर दिया गया है। सो इसी तरह से सी ग्रास है, मीडोज हैं, कोस्ट लाइन्स है, उन सब के ऊपर काम किया जाए और उनको नॉर्मलाइज किया जाए।
Bring nature back to cities, कहीं ना कहीं आप जानते हैं कि सिटीज आज के टाइम पे कंक्रीट जंगल्स बन चुके हैं। सो, कुछ ऐसे एफर्ट्स लाए जाएं कि, अ, जो कंक्रीट जंगल्स को वापस एक नेचर दिया जाए, मींस प्लांटेशंस दी जाए, ग्रीन किया जाए। हालांकि बहुत सारी चीजें ऐसी की भी जा रही है, बट यस हमें कुछ और चीजें बढ़ानी पड़ेगी। Generate financing for restoration, yes आप सब जानते हैं कि आज के टाइम पे कुछ भी करने से पहले वी नीड द फाइनेंसेस। तो उसी के ऊपर बात की कि move bank accounts to financial institutions, correct, invest in the sustainable enterprises, donate to restoration, तो ये सब चीजें की जाए ना। एक नॉर्मल उस पर अगर बात करें तो हम उसमें कैसे इन्वॉल्व हो सकते हैं, तो आप लोग लोकल इवेंट्स को ज्वाइन कर सकते हैं, अवेयरनेस को बढ़ाया जा सकता है, सस्टेनेबल चॉइसेस को अडॉप्ट किया जाता है, पॉलिसी चेंज की तरफ बढ़ा जा सकता है। तो yes these are all the reasons जो हमें इसमें करने चाहिए। So that is all for this particular, uh, update World Environment Day के ऊपर। So we wish you all a very happy World Environment Day and just try कि जितना ज्यादा हम हो सके environment के लिए सस्टेनेबल चॉइसेस को अडॉप्ट करें, correct. So that is all. अभी आपकी स्क्रीन में SSB interview के Online Courses, आप इन्हें ज्वाइन कीजिए। साथ ही we are having the courses for NDA, CDS, AFCAT and आप इनमें एनरोल कर सकते हैं। जैसे आप एनरोल करें उस टाइम पे डिस्काउंट कोड जो कि वॉरियर टेन, आप इसको यूज करें and you will be getting the ten percent off on that particular course. So that's all for the day. Thank you so much for watching this video lecture. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।